हेलो दोस्तों, मैं हूं उदय रंजन और Intangers India के चैनल पे आप सबका स्वागत करता हूं। तो अभी हम लोग Alok Industries लिमिटेड के बारे में थोड़ा बहुत एनालिसिस करेंगे और मैं आपको बताऊंगा, इसमें TECHNICAL ANALYSIS बताऊंगा और बहुत ही डीप देखेंगे हम लोग। यहाँ से आपके सामने चार्ट यहाँ पे लगा हुआ है, लेकिन यहाँ से आप लोग को क्या करना चाहिए वो चीज़ मैं यहाँ पे आपको बताने वाला हूँ। तो देखिए अभी इसका लाइन चार्ट लगा हुआ है, मैं कैंडल कैंडल स्टिक चार्ट लगा लेता हूँ। तो देखिए यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा कि एक बहुत ही बड़ा नेगेटिव कैंडल और रेड कैंडल यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है और ये बना है रेड कैंडल। लेकिन ये रेड कैंडल क्या है, यहाँ पे इसका वॉल्यूम अगर आप लोग देखेंगे तो वॉल्यूम बहुत ही कम है, इसका 10 मिलियन के आसपास में इसका वॉल्यूम जा रहा है। और जब तक वॉल्यूम, जब तक वॉल्यूम इसका 50 मिलियन से ऊपर की तरफ में नहीं जाता तो एक हम लोग ये बड़ा मूव हम लोग एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हैं। जब भी देखिए यहाँ पे ये वाला जो मूव था, यहाँ पे वॉल्यूम का अगर हम लोग देखने जाएं तो ये 40 मिलियन के आसपास में है और ऊपर वाला जो है ये 45 मिलियन के आसपास में था। तो ये अगर हम लोग ये वाला वॉल्यूम जो हम लोग ये देख रहे हैं, ये वाला अगर हम लोग एनालाइज करने चलते हैं तो ये ज़्यादा वॉल्यूम के साथ नहीं गिर रहा है। मतलब ये जो मूव है वो, अ, ये वॉल्यूम सपोर्टेड मूव नहीं है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं ये वाला जो मूव था ये वॉल्यूम सपोर्टेड मूव था और इसके बाद कैसे मार्केट इसका ऊपर गया। उसके बाद अगर हम लोग देखें तो यहाँ से वॉल्यूम बढ़ता गया इसका और थोड़ा-थोड़ा वॉल्यूम करके इसका बढ़ता गया और फिर से एक अगर नेगेटिव कैंडल बना तो ये 50 मिलियन के आसपास में, 50 मिलियन के आसपास में ये वाला रेड कैंडल बना, मतलब कि यहाँ से नीचे आने वाला है मार्केट, यहाँ से नीचे आने वाला है। तो ये नीचे की तरफ में आया। तो अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो ये ज़्यादा वॉल्यूम नहीं है, तो अगर ये नीचे की तरफ, अगर आप लोग को एक्सपेक्टेशन है, अगर ये लग रहा है तो ये नीचे की तरफ नहीं आने वाला है ज़्यादा। मैं यहाँ पे आपको बता दूँ, फर्स्ट चीज़ तो ये है वॉल्यूम सपोर्टेड मूव नहीं इसको हम लोग मान सकते हैं, तो वॉल्यूम के हिसाब से ये गिर नहीं रहा है। तो मैंने एक सपोर्ट बताया था और जहाँ पे मैंने सपोर्ट बताया था वहीं से ये उठना स्टार्ट हुआ था। तो अगर मैं अगस्त की बात करूँ तो अगस्त में मैंने ये वाला यहाँ पे ये जो ग्रीन कैंडल बना था यहाँ पे मैंने एक सपोर्ट बना, बनाया था और बताया था मैंने आपको, और वहाँ से थोड़ा बहुत ऊपर जाके और फिर से नीचे की तरफ में आया और ये रेजिस्टेंस, रेजिस्टेंस मैंने बोला था ये 40 के आसपास, 38 के आसपास में ये हमारा रेजिस्टेंस रहने वाला है और उसी रेजिस्टेंस पे आके मार्केट इसका नीचे आया। और मैं फिर से अभी एक सपोर्ट बताने वाला हूँ आपको जो कि हमारा 29 के आसपास में है। 29 के आसपास में ये हमारा एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट बनने वाला है और वो 29 का सपोर्ट ये यहाँ पे सस्टेन कर सकता है और 29 के बाद इसमें एक बहुत ही बड़ा तेज़ी देखने को मिल सकता है। तो ये हमारा वॉल्यूम के हिसाब से बात हुआ। ये वॉल्यूम का अगर आप लोग कॉन्सेप्ट समझते हैं तो वॉल्यूम सपोर्टेड मूव भी समझते होंगे। तो चलिए दूसरा चीज़ मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे हम लोग लगाते हैं एमएसीडी।
ठीक है, अगर हम लोग यहाँ पे moving average convergence and divergence यहाँ पे अगर हम लोग देखेंगे तो अगर हम लोग लॉन्ग टर्म में देखें तो अगर देखिए मैं आपको ये सारा चीज़ दिखा देता हूँ। तो देखिए अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो जब भी ये लाइन के आसपास में, जब भी जीरो के आसपास में अगर ये दोनों जो लाइन्स है, ये वाला जो अपर, अपर लाइन्स है, रेड रेड लाइन है, ये ब्लू लाइन्स है जो शॉर्ट टर्म का लाइन है, और जो रेड लाइन है ये लॉन्ग टर्म का लाइन है। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बारह और ट्वेंटी सिक्स के हिसाब से और क्लोजिंग का लेके और नाइन डेज़ का यहाँ पे लगाया जाता है, ये पूरा फॉर्मूला लगाया जाता है। तो यहाँ पे आके एम एस सी डी निकलता है। तो एम एस सी डी अगर ये लाइन ज़ीरो के आसपास में अगर आके और कन्वर्ट होती है, कन्वर्जन होता है उसका, तो वो मतलब ज़्यादा पॉजिटिव यहाँ पे नहीं माना जाता है और ये माना जाता है कि यहाँ पे अभी एक्यूमुलेशन स्टार्ट हो रहा है। तो अगर ये एक्यूमुलेशन स्टार्ट होगा तो वहाँ से एक बहुत ही अच्छा वॉल्यूम जनरेट होता है और उस वॉल्यूम को वॉल्यूम वो वॉल्यूम बढ़ के और बहुत ही ज़्यादा ऊपर जाने का, मार्केट को ले जाने का चांसेस रखता है। तो यहाँ से हम लोग को एम एस सी डी का पता चल रहा है। और हम लोग अगर इसमें एम एफ आई देखेंगे जो कि मनी फ्लो होता है, अगर हम लोग मनी फ्लो इंडेक्स यहाँ पे देखने जाएंगे तो मनी फ्लो भी बहुत ज़्यादा इसमें हो रहा है और अभी इसमें से थोड़ा बहुत पैसा निकाला जा रहा है। अगर हम लोग यहाँ पे देखेंगे तो बहुत ही ज़्यादा मनी फ्लो हो गया था और एक बार इसको थोड़ा सा नीचे आना थोड़ा ज़रूरी होता है, क्योंकि अगर मार्केट हम लोग देखेंगे तो मार्केट कभी भी एक डायरेक्शन में ऐसे मूव नहीं करता है, वो धीरे धीरे करके ऐसे ऐसे करके मार्केट ऊपर जाएगा, एक बार थोड़ा नीचे आएगा, एक बार फिर से ऊपर की तरफ में जाएगा। तो अगर एक बार ऊपर जाता है तो थोड़ा बहुत नीचे की तरफ में आता ही है, फिर ऊपर जाएगा, फिर थोड़ा नीचे आएगा। तो ऐसे ही ये थोड़ा सा करेक्शन हो रहा है और फिर से यहाँ से एक सपोर्ट लेके थर्टी रुपीज़ या ट्वेंटी नाइन रुपीज़ का जो कि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है इसका, वहाँ से ये लेके और सिक्सटी रुपीज़ के आसपास में ये सिक्सटी और सेवेंटी के रुपीज़ के आसपास में आपको दिख सकता है। हालांकि यहाँ पे अगर हम लोग देखने जाएँ तो ये वाला हमारा सपोर्ट है फिफ्टी फाइव के आसपास में, तो फिफ्टी फाइव का ये हमारा रेजिस्टेंस है, यहाँ पे सपोर्ट नहीं रेजिस्टेंस है, फिफ्टी फाइव के आसपास में रेजिस्टेंस बना है। तो अगर उस रेजिस्टेंस को ये क्रॉस कर जाता है ऊपर की तरफ में तो इसका अगला अगर हम लोग टारगेट लगाएं तो ये टारगेट हमारा कम से कम इसका सेवेंटी या सेवेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास में आपको देखने को मिलेगा। तो अभी इसका फंडामेंटल्स भी आपको मैंने बता रखा है, बहुत सारे वीडियोस बनाए हैं इसमें, आप लोग वहां से जाकर फंडामेंटल्स देख सकते हैं। और अगर इसका कुछ भी अगर ऐसा न्यूज़ रहेगा या फिर टेक्निकल एनालिसिस में कुछ भी ऐसा इवेंट रहेगा तो मैं आपको यहाँ पे अपडेट करते रहूँगा। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लोग चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और आप लोग को इसमें डरना नहीं है, ये लॉन्ग टर्म के लिए लेके आपको लेके रख देना है। और अगर लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट करते हैं आप लोग तो बहुत ही ज़्यादा आप लोग को इसमें प्रॉफिट मिलेगा लॉन्ग टर्म में। आप लोग शॉर्ट टर्म में इसको इवेल्युएट मत कीजिए, इसको लॉन्ग टर्म के लिए छोड़ दीजिए। अगर इसमें तीन या चार साल अगर आप बने रहते हैं तो रुचि सोया ने जैसे प्रॉफिट दिया वैसे ही Alok Industries आपको बहुत ही ज़्यादा प्रॉफिट दे सकता है।
तो आपको अगर कुछ भी अपडेट पाना हो तो आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं और किसी भी शेयर्स का आप लोग नाम ले सकते हैं तो उसी पे मैं वीडियो बना के और आपको अपडेट करते रहूँगा। तो अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और कुछ भी अपडेट पाने के लिए आप लोग मुझे कमेंट करते रहिए। तो एक बार मेरा चैनल विज़िट कर लीजिए, वहाँ पे बहुत सारे अच्छे अच्छे वीडियोस हैं और मैंने एंड स्क्रीन पे भी बहुत अच्छे अच्छे वीडियोस, एक एक अच्छा वीडियो लगाया हुआ है, वो आप लोग चेक कर सकते हैं और उसको आप लोग देख सकते हैं, जो कि बहुत ही ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल है और उसमें इम्प्लाइड वॉलेटिलिटीज़ का मैंने सारा कॉन्सेप्ट बताया हुआ है। तो अगर कुछ भी डाउट रहेगा आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता दीजिए और अगर आपने लाइक नहीं किया है तो आप लोग लाइक भी कर दीजिए। Thank you दोस्तों।